नमस्कार, मैं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने टीजीटी के 900 पद भरे जाने को लेकर जारी हुई नोटिफिकेशन का जिक्र करते हुए दिया बयान कि प्रदेश में जल्द इन पदों पर होगी भर्ती, साथ ही 2521 रिक्त पदों पर बैच वाइज की जाएगी भर्ती। शिक्षा विभाग में 6000 खाली पड़े हैं पद, जिन्हें भरने की चल रही है प्रक्रिया। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने दिया बयान कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी की तरफ से जातिगत जनगणना को करवाने की सिफारिश करने का चुनाव से नहीं है कोई लेना देना। जनता यह चाहती है कि जातिगत आधार पर हो जनगणना, ऐसे में जनता के पक्ष को कांग्रेस ने है उठाया। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राजीव बिंदल ने दिया बयान कि कांग्रेस सरकार ने लगातार प्रदेश की जनता पर थोपी है महंगाई, आपदा में जनता को दी जानी चाहिए थी राहत, सीएम राहत न देकर महंगाई को ही बढ़ाया है। इसके विपरीत केंद्र की मोदी सरकार ने प्रदान की है राहत, गरीब आदमी के लिए रसोई गैस के सिलेंडर में भी पांच सौ रुपए की दी है सब्सिडी। क्रिप्टो करेंसी ठगी मामले में जिन इंजीनियरों ने बनाई है फर्जी वेबसाइट, उन पर कसेगा शिकंजा, इनके खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है तैयारी में पुलिस। इस मामले में आरोपियों के बैंक खाते को खंगालने में जुट गई है पुलिस की एसआईटी। एसआईटी ने बैंकों से आरोपियों के खाते का मांगा है लेखा जोखा। हिमाचल को प्रदूषण मुक्त बनाने की राज्य सरकार की नीति के तहत हिमाचल में चलेंगे अब ई ऑटो, पेट्रोल और डीजल ऑटो के संचालन पर रोक लगाने का लगाया गया फैसला। शिमला में आयोजित राज्य परिवहन प्राधिकरण की बैठक में लिया गया यह फैसला। प्रदेश में है करीब पैंसठ सौ ऑटो संचालक। हिमाचल के शिक्षण संस्थानों को छात्रवृत्ति जारी करने से पहले फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए आएंगी केंद्रीय टीमें। शिमला, सोलन, बिलासपुर और मंडी जिला के शिक्षण संस्थानों का दौरा करेंगी ये टीमें। निरीक्षण के बाद ही एससी वर्ग के विद्यार्थियों को प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति होगी जारी। राज्य सरकार ने सीपीएस की नियुक्ति को चुनौती देने वाली याचिकाओं की गुणवत्ता पर उठाया था सवाल। सरकार की ओर से दी गई थी दलील की सभी याचिकाएं हाईकोर्ट के नियमों के अनुसार नहीं की गई हैं दायर। आईजीएमसी के निकाले गए इकतीस सुरक्षा कर्मचारियों पर हुई बैठक। इस बैठक में किसी भी प्रकार की नहीं बन पाई है कोई भी सहमति। एजेंसी बदलने के बाद अभी तक सड़क पर है इकतीस सुरक्षा कर्मचारी। इसके बाद अस्पताल में फिर से रखी गई है बैठक। अस्पताल में प्रशासन ने नई कंपनी को दे दिया है सुरक्षा व्यवस्था का टेंडर। विश्व धरोहर कालका शिमला रेलवे ट्रैक पर फिर से फेल हो गया है ट्रेन सेट का ट्रायल। सात माह बाद कालका शिमला रेलवे ट्रैक पर चलाया गया था ट्रेन सेट। इसे धर्मपुर तक चलाने की थी योजना। टकसाल तक पहुंचने से पहले इंजन हो गया गर्म। इस दौरान इसे अपग्रेड करने वाली टीम के सदस्य भी रहे मौजूद। हिमाचल प्रदेश में अगले दो दिन तक मौसम रहेगा साफ। वहीं तेरह अक्टूबर से लेकर सोलह अक्टूबर तक प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में हल्की बारिश की जताई गई है संभावना, जिससे पहाड़ी क्षेत्रों में और ठंड बढ़ने के हैं आसार। हिमाचल के पहाड़ी क्षेत्रों में हो रही है बर्फबारी, जिससे पर्यटकों की संख्या में भी हो रहा है इजाफा। ऊंचे क्षेत्रों में हिमपात होने से और खूबसूरत नजर आए हैं पहाड़। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.